हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त Dr.Abhishek. दोस्तों, एक सवाल बहुत कॉमन है कि क्या NEET Exam बहुत टफ होता है, क्या बच्चे में समय में संभव है? दोस्तों, मैं टॉपिक पे आऊँ उससे पहले हर एक बच्चे के साथ एक घटना होती है। आपको अगर याद हो कि जब भी आप कुछ अच्छा करने जाते हो या अच्छा सोचते हो तो समाज के कुछ ऐसे लोग आते हैं जो कभी कुछ किए नहीं होते हैं, वो आपको शिक्षा देते हैं कि भाई NEET Exam बहुत टफ है, तू तैयारी मत कर। और वो आपको चार पांच नाम गिनाते हैं, जैसे कि कोई लड़का है मिश्रा जी का, वो फाइव ईयर कोटा में रहा, एल एन में, उसका नहीं हुआ। कोई लड़का उनके रिलेटिव था गोरखपुर से, वो आकाश में पढ़ा, उनका नहीं हुआ। ऐसे आपको पचासों नाम गिनाते हैं और आप जो है उन नाम को सुनने के बाद करने से पहले ही अपने आप को हार मानने लगते हो। आपकी फैमिली दिल पे पत्थर रख के आपको भेजती है तैयारी करने के लिए। जब आप कोटा या लखनऊ या कहीं बड़े शहर में जाते हो तो कहीं ना कहीं आपके पीछे एक डर लगा होता है कि भाई अगर मेरा नहीं हुआ तो मैं फैमिली को क्या बताऊँगा। और यही डर है सबसे बड़ा हार का कारण। तो, तो एक छोटी सी कहानी है जो शायद आपके इस डर को दूर करे और आप लाइफ में कभी नहीं बोलोगे कि NEET Exam बहुत टफ है। तो, तो एक छोटी सी कहानी स्टार्ट होती है किसी गांव से, जहां पर हर रात एक शेर आता था। अब लोग, गांव के लोग रात भर शेर के चक्कर में सोते नहीं थे। शेर आता, किसी जानवर का या किसी बच्चे का शिकार करता और वापस चला जाता। पूरा गांव जागता, पूरे गांव में हड़कंप कि भाई शेर आता है, क्या किया जाए। और लोग हर दिन जल्दी सो जाते, अपने घरों में मिसाल जला के कि शेर ना आए, कोई ना कोई जागता रहता और पूरे घर बंद, ब्लॉक बंद, सभी अंदर सोते थे। गर्मी के महीने में भी घर के अंदर सोए कि कैसे करें। और ऐसे शेर जब भी आता, रोज रोज आता, एक जानवर को लेके चला जाता, पूरा गांव बहुत परेशान। एक नवयुवक था, उसको प्लान है कि भाई आखिर कब तक हम इस शेर से डरेंगे यार, कब तक बचेंगे, आज नहीं तो कल नंबर हमारा भी आएगा, हम भी मारे जाएंगे, तो क्यों ना इस शेर का ही शिकार किया जाए। तो लोगों ने कहा कि यार कैसे करेंगे, शेर से कौन लड़ेगा, शेर तो बहुत शक्तिशाली है यार, जंगल में बहुत कुछ मतलब हाई हैवी बॉडी होता है और वो खतरनाक होता है, क्या करेंगे। तो किसी ने बताया कि क्यों ना हम शेर को पकड़ लें। तो किसी ने कि मूर्ख क्या, तो कैसे शेर को पकड़ेगा यार, शेर आसान थोड़ा कि शेर को पकड़ेगा, गाय थोड़ी ना है, शेर जानवर है यार, बहुत खतरनाक है। तो किसी ने प्लान बताया कि भाई तेरे को नहीं पकड़ना है, तू एक जानवर ले और जहाँ पर जिस रास्ते शेर आता है उसको वहाँ पे बांध दे। दो आदमी ऊपर पेड़ पे चढ़ेंगे और उस जाल को डाल देंगे, जैसे ही शेर उस जानवर पर अटैक करने की कोशिश करे, खाने की कोशिश करेगा। प्लान बनाया गया, चार लोग जाल को लेकर ऊपर चढ़े, चार कोने पकड़े और नीचे एक बकरी का बच्चा बांध दिया गया। जैसे ही शेर रात में बारह बजे आया, लोगों ने देखा शेर आया तो लोग चुपचाप लिए बैठे थे। शेर नीचे आया, नीचे डाल दिया और शेर जो है उस जाल में फंस गया। दोस्तों, गांव वालों की इस छोटी सी समझदारी ने, उनके इस पॉजिटिव एटीट्यूड ने, उनकी इस हिम्मत ने उनको रोज़ के डर से आज़ाद कर दिया। रोज़ घुट घुट के मरने से अच्छा उन्होंने शेर का शिकार किया और वो सफल हो गए। तो सेम एज यही स्टोरी होती है हर एक बच्चे की अगर वो NEET Exam देना चाहता है। NEET Exam कोई हवा नहीं है, फिजिक्स केमिस्ट्री कोई हवा नहीं है जिसको हम क्रैक या क्लियर ना कर पाएँ। बस हमारा एक कदम सही दिशा में बढ़ना होता है और NEET Exam में सिलेक्शन हो जाता है। कई बार हम अपना आइडल उनको मानते हैं जो बच्चे दो साल, तीन साल, चार साल तैयारी करने के बाद इनका नाम नहीं आता है। आपको बता दें कि भारत में सत्तर परसेंट बच्चे ऐसे होते हैं जो फर्स्ट अटैम्प्ट पे NEET Exam को क्लियर करते हैं और देश के बेस्ट कॉलेज, चाहे वो मौलाना आज़ाद हो, चाहे वो एम्स हो, के जी एम सी हो, बी एच यू, वहाँ से MBBS करते हैं। सिर्फ ट्वेंटी परसेंट बच्चे ऐसे होते हैं जो सेकेंड या थर्ड अटैम्प्ट में रिपीट करते हैं, अदरवाइज eighty percent to seventy percent बच्चे जो होते हैं वो फर्स्ट अटैम्प्ट पे NEET Exam क्लियर करते हैं। ये एक सच्चाई है, आप चाहें तो किसी भी बच्चे से पूछ सकते हैं जो बच्चा आपको दिखेगा, क्योंकि मैंने फेस किया है इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। बस जैसे वहाँ पे लोगों ने शेर से बचने के लिए उस छोटे से बकरी के बच्चे को यूज़ किया, जाल का यूज़ किया, सेम एज आपको यहाँ पे करना है। वहाँ जो बकरी का बच्चा था वो आपका था सिलेबस, एनटीए का सिलेबस जो आपको उसने प्रोवाइड कराया है, और जो जाल है वो आपकी मेहनत है। अगर आपको जाल की तरह हार्डवर्क कर लिया कि आप पूरे सिलेबस को ग्रिप में कर लो, इतना पावरफुल अपने आप को बना लो कि कोई भी शेर आए उसको आप पकड़ सकते हो, तो NEET Exam से आसान भाई कुछ जीवन में नहीं है। हाँ, ये अलग बात है कि आसानी से आप पकड़ नहीं सकते हो, आपको स्ट्रगल करना पड़ेगा, आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि कैसे पकड़े, कहाँ से, किस एंगल से डालें। लेकिन ये मान लीजिए कि अगर आपने ठान लिया है कि आपके सपने में उड़ान है, आप कुछ अच्छा करना चाहते हो, तो गॉड भी आपकी बहुत हेल्प करता है मेरे दोस्त। आप चुपचाप प्लान बनाइए कि किस प्लान पे आपको डॉक्टर बनना है, आप डॉक्टर क्यों बनना है, उस रीजन को लेके एनटीए सिलेबस को पढ़िए और एक बार, दो बार, तीन बार पढ़िए। जब तक आपको कोई टॉपिक क्लियर ना हो तब तक किसी टॉपिक को स्किप मत करिए। नंबर आप क्वेश्चंस को सॉल्व करिए, जितना आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, जितना आप प्रयास करेंगे, उतना ही अच्छा आपका नॉलेज बढ़ेगा और आप बहुत आसानी से इजी वे में डॉक्टर बन जाएंगे। दोस्तों I hope आज के बाद कभी आप ये नहीं बोलोगे कि NEET Exam बहुत टफ है, क्योंकि अगर टफ होता तो फिर कोई बच्चा फर्स्ट अटैम्प्ट पे क्लियर नहीं करता। अस्सी परसेंट बच्चे बेवकूफ़ नहीं हैं जो फर्स्ट अटैम्प्ट में NEET Exam क्लियर करते हैं, वो सिर्फ अपने हार्डवर्क, स्मार्ट वर्क और अपने पॉजिटिव एटीट्यूड के बलबूते की तैयारी करते हैं और वो फर्स्ट अटैम्प्ट पे NEET Exam क्लियर करते हैं। आप सभी व्यूअर्स बहुत अच्छे हो, मुझे पता है, आपकी पावर भी बहुत ज़्यादा है, बस आपको अपने पावर को पहचानना है, जो जुनून आपके अंदर को जगाना है और सही दिशा में तब तक हार्डवर्क करना जब तक आपको आपकी मंजिल ना मिल जाए। दोस्तों आज इतना ही, छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ पढ़ाई शुरू कर दें, तैयारी करते रहें और कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट करें, हम आपके हर सवाल का जवाब आपको प्रोवाइड कराएंगे। एक छोटी सी रिक्वेस्ट और है, अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को, Video को लाइक कर दें और अगर आप एक पेरेंट्स हैं या एक बच्चे हैं तो अपने बच्चे को या अपने पेरेंट्स को Video ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी लगे कि आपका बच्चा या आप जो है जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो वो एग्ज़ाम बिल्कुल भी टफ नहीं है, बस सही तरीके से इसको गाइड करने की देरी है और आपके ऊपर एक स्टेथोस्कोप और वाइट एप्रन जल्दी ही लगने वाला है। आपको मिलेगा एडमिट कार्ड किसी अच्छे कॉलेज का जहाँ पे होगा कि आप एम्स से MBBS कर रहे हो। दोस्तों आज इतना ही, आप ही दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much, जय हिंद, वंदे मातरम।